नमस्कार आपका स्वागत इद्लाज नामा टीवी पे मैं आपके साथ भगवान शीव का अगर माने जाने वाले केलाज परवत के दशन नब भारत से ही हो सकेंगे इसके लिए अब चीन के कबजे वाले तिबब जाने की ज़रूरत नहीं होगी उत्राकन के पितोरागड जिले की अठराजार फिट उची लिपू लेक पराणियों से केलाज परवत साफ दिखाई देगा यहां से परवत की हवाई दूरी पचास किलो मिटर है इस नए दर्शन माग को स्थाने ग्रामिडों ने तलाशा है इक दामिडों की सूचना पर पहुची अफसर और विशेशक्यों के टीम ने रोड में लोगों के ठहने की विवस्ता दर्शन के पॉइंट तक जाने का रूट साइथ अन्य वरस्ताओं के लिए सर्वे किया वे अपनी रिपोर्ट पे रेटन मंतरालाई को सोपेंगे इसके बाद इस नए दर्शन पॉइंट पर काम शुरू हो जाएगा विशेशक के टीम में शामिल करती चंद ने बताये कि लिपू लेक की जिस पाड़ी से परवत दिखता है वह नावी धांग के ठीक दो किलोमेटर उपर है यहां से चार-पांच दिन की यात्रा करके किलाश परवत के दर्शन किये जा सकते हैं शद्वालू को सड़क मांग से धार चुला और बुडी के रास्ते नावी धांग तक पहुशना होगा इसके बाद दो किलोमेटर की चड़ाई को पेदल तय करना होगा इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी पे खन्नेवाद